हेलो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे यूटूब चेनल डिये सोंगा इंटरी की जिग्गे में और आज के वीडियो में हम राजस्तान के एक एकरण का दूसरा परट लेकर आए हैं तो बात करते हैं हमारे पहला क्यूशं यानी के घृत्तारीस नम्र क्यूशं के हम बात करते हैं 40 क्यूशं हमने पिछली वीडियो में देख लिये थे तो हमारा 41 क्यूशं के है वह राजस्तान के एक एकरण में अर्थम-चरन का नाम मतर्शे संग किस नहीं दिया तो इसका right answer क्या हुजएगा k-m 16 ने दिया तो इसका right answer क्या हो जएगा k-m 16 अगला question किस समित्य के शिपारी स्व पर जैप्पुर को राजदानी बनाना सूर निस्चित किया गया तो सते नारायन राव समित्य के अधार पर जपर को राज़दानी बनाना निश्चित किया गया तो इसका उप्शन नमर तीन इसका राइट हो जाएगा सबते नारायन समीति अगला किस समीति की शिपारिसों के आधार पर सेस बचावा भू भाग अजमेर अबू राजस्तान में मिलाया गया तो पजल अली समीति के आधार पर अबू और जो अजमेर के दूस्य बचावा भाग उसको राजस्तान में मिलाया गया तो इसका उप्शन नमर एक राइट हो जाएगा पजल अली समीति अगला किस्टन राजस्तान में से रियास सम्मन दीरी शमच्याओं के समाद हां के लिए रियास्ति ववा की स्थाफना कब की गई तो इसका राइट एंसर की जाएगा पांस जूलाए गुनिश्सो सेंतालिस को की गई तो इसका उप्शन नमर एक राइट हो जाएगा अगला किस्टन राजस्तान के एकिकरण की परकिर्ए की समए gitti की वारसिक आए टी तो इसका रहिट एंसर क्या हो जाएगा वार्षिक आए वारसिक आए और kommtसे संग की तो इसकी 144 लाफ रुपै थी वारसिक आए अगला क्यूसिन राजस्तान की किस रियास्त को पंडित जमादाल नेरू ने विश्वे का आश्चरे का है किस का बहुत ही इंपोर्टेंट क्यूशन के पंडित जमादाल नेरू ने किस रियास्त को विश्वे का आश्चरे का है जेसल मेर को का है क्यूंकि इसने कोई भी सुतनतरता से के साथ मुझे सो चपन में रग्स्तान का एककरण पुरुण पुरुरुण हुआ वे ढुसेट ही अगई अगुस्टं तो ये था अबू रोड देलवर्डा और अजमेर तो इसका ओप्षिन एक कि इसका जिसका यह अलवर से था थो इसका नोमर 2 र José goddess एक अगला क्यूंशन मत्त से संग नेमन में से इड़े रजे समलित किये थी ता HAS पिछली वीडियों में बात की थे जो पर रदन से संग में जो रज वी आश्ते हैं समस्पिक चिह आप इसी डी तो यानियालृर बर्तपूर करूली दौलपूरً तो इसका कॉंप वगु करोक्र क्यूंटन मेरा 20 के बहुत जाए कि बारत की बाताइति के समय राज बताना कि दिश्रियासतों के सकh कितनी थी तो मैंए आपको प्षले वीडियो में भी बताया था कि इस देशी रियास्तों के संग्या गुणीश थी और तीन थी काने वा एक के अंदर सासीत पर्देश था तो इसका उप्षन नमर कितना राइट हो जाएगा कि बैए इसका उप्षन नमर राइट हो जाएगा गुणीश अगला क्यूशन है निमन सेरों को राजस्तान के एक एकरण के समय इस्तापित सरकारी कारेलें के साथ सुम्मेलिफ कीजिए तो देखे इसका क्या होगा कि बर्दपूर जोदपूर बिक्कने और उद्यपूर तो यहाँ पर किस परकास एता तो बर्दपूर में क्या आइ आप जोदपूर में क्या था जोदपूर में था हाइ कोरट तो यह इस स हिसका संद्ध हो जाएगा बर्दपूर बर्दपूर में था कज़्शी तक जड़िवा कनीज है और उद्यपूर में खनीज वीवाग और और बीकानियर के अंतरगत शिक्षा भी बागते हैं इस प्रकार से ये सुम्मेलित आप याद रख सकते हैं और कई बार एक्जाम में पूछा भी क्यूशन है अगला क्यूशन है अगला क्यूशन विले पत्र प्रस्ताक्सर करते समय किस ने कहा कि मैं अपने डेत वारंट पर अस्ताक्सर कर रहा हूँ कई बार ये इंपोर्टेंट एक्जाम के दर्ष्ट ये बहुत वेरी वेरी इंपोर्टेंट एक्जाम में पूछा भा क्यूशन कि विले पत्र पर अस्ताक्सर करते समय मैं किस ने कहा कि मैं अपने डेट वारंट पर अस्ताक्सर कर रहा हूं तो यह बासवाड़ा का महारावल चंदरवीर चिंग ने कहा था तो इसका उप्षन नमबर दैराइट हो जाएगा अगला क्यूशन वरियत राजस्तान तीस माराज गुनिशो गुननचास का उदगाठन किया था तो वरियत राजस्तान या विशाल राजस्तान तीस माराज गुनिशो गुननचास को इसका उदगाठन वलब बाई पटेल ने किया था तो इसका उप्षन नमबर से राइट हो जाएगा मतस्य संग लिए अठाराअ मार्ज गुनले इस ऑड़ा राजप्रमु कीशे बने गए गया तो का उसका उप्षे नमर एक राइट हो जाएगा और इसका परदान मंत्री जो बने गया था सूबा राम कुमावत को तो यहां पर आ रहे ने कुमावत होगा सुभाराम कुमावत को कि अगले क्यूसन के बात कर लेते हैं कि मतस्य संग का वरियत राजस्थान में कब विले किया गया तो इसका हो जाएका पंदरा मही 1904 को किया गया तो इसका ओप्सन नमर्ट तेन राइटो जाएका 15 मरी गुनिशो गुनिशास को और उसके बाद में इसका नाम क्या रखा गया नियाम इसका रखा गया सैयूक तो वरी है थे राजस्तान सैयूक तो वरी है थे और राजस्तान इसका नाम हो गया बाद में अगला क्युष्ण है देशी रियास्थ थे जो 25 मार्च 2008 को गटी थे सब्सक्राजस्तान का इस्सा नहीं थी बुंदी पर्ताव कट उध्धेपूर साहप रा तो इसमें ये उध्धेपूर नहीं था ये तिनों थे सब्सक्राजस्तान के अंदर बात कि जाई तो नो रियास्ते और एक ठीकाने का एक इकरण राजस्तान में वा था 25 मार्च गुनी 1440 को कठित राजस्तान संग में राजस्तान संग में निमन लिकित देशी रियास्तों का कौन सा समुवज समलिक नहीं है तो इसका उद्धेपूर डूंगरपूर बहुत वड़ा परता पर क्योंकि उद्धेपूर इसके अंदर करत नहीं था इसलिए ये उद्धेपूर वाला उपसन ये रैट हो जाएगा कि उद्धेपूर इसके साथ में नहीं था कि एक कीरित राजस्तान के निरमाने में मत्त से संग में समील जिल्य थे तो अलवर बर्थपूर दौलपूर करो ली जो क्यूसन आपको रेपीट हो रहे हैं उस क्यूसन को आप वीडियो naire answer देखें अपने answer बताएं था कि आपको question याद रुजए question number 6 के बात करते हैं कि राजस्तान का एकिक्रन कितने चरणों में पुरा ओओ तो राजस्तान का एकिक्रन कितने चरणों में पुरा ओओ साथ चरणों में पुरा ओओ जो बहुत गुनिशो अड़ताली से लेकर एक नॉम्बर गुनिशो चप्पन तक यानि कि आट वर्स से साथ माहे और चोदा दिन में पूरा वा तो आप इसको इस वर्कार से याद रखते हो आट साथ और चोदा आट साथ चोदा के इसाब से आप याद रखते हो अगला क्यूशन मेवाड के महाराणा बूपाल सिंग किस वर्स मेर राजस्तान के महाराज परमुक बने तो ये गुनिशो गुननचास में बने तो इसका उप्षन नमर ये राइट हो जाएगा क्यूशन नमर 62 की बात करते हैं 1948 में किसको मतश्य संग का राज परमुक बनाए गया तो राज परमुक उद्धेवान सिंग को बनाए गया था तो महाराजा उद्धेवान सिंग इसका एंस्वर हो जाएगा अगला क्यूशन मतश्य संग का कौन सा राज जनता के बहुमत के अधार पर उत्र प्रदेश के साथ विलेनी करण के लिए तयार था तो ये क्योज़ेगा दोलपूर दोलपूर रज्य मत्वसेंसंग का रज्य दोलपूर जन्ता के बहुझमत के हधार पहर पुत्तरप्रदेश के साथ विल्यनी कर coupon के लिए तैयार था किसेномर 64 के बात करते है राजस्टान में अज्मेह के विल्यकि समय वहां का मुख्य मंत्री कुन था तो राज्यस्तान के अजमेर के विले के समय वहां का मुख्य मंत्री कोन था तो अरिभाव उपद्याए था तो इसका ओप्शन नम्मर तीन राइटों जाएगा अरिभाव उपद्याए अगला किसन सयंगत राज्यस्तान का अप्रेल 1848 को किसने उद्गाठन किया दोस्तों यहाँ पर क्या है सभी तो राज्यस्तान के बारे में जो डेटती हुए यह इसमें तोड़ी मिस्प्रेंटिंग हुई है तो आप इसको इक बार पिछ्छी के वीडियो में आप पर देख लेना तो दोस्तों आप इसको इस परकार से भी लिख सकते हो कि 18 अफ्रेल 1948 1948 लिख सकते हो तो इसका उद्गाठन जवारे लाल नेरू ने किया था ओप्शन नमर इसका से राइट हो जाएगा अगला क्यूशन कि मतश्यसंग की राजदानी क्या थी तो मतश्यसंग की जो राजद क्यां इस आपनां सबहा कि कितने सदेस्यों की थी ति जुझा अगला क्यूशन निए राजदान के गठन के विभन चरणों नंके क्चितियों का कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है तो जो वर्तमान राजिस्तान है वो एक निवंबर गुनिशुचपन को साथवा चरण होगा ये एकदम राइट है छटवा चरण जन्नवरी गुनिशुपचास को तो ये राइट है जो छटवा चरण वर्तमान में बात करें तो चबी जन्नवरी गुनिशुपचास को होगा फर्तम् चरण अठारा मारच होगा हमारा पंद्रा माई गुनिष्ट राजस्थान बना था जिसमें मत्तष्य संग को वरियत राजस्थान में समलित किया गया पंद्रा माई गुनिष्ट गुनिष्ट राजस्थान में मिलाकर सैयुक्त वरियत राजस्थान नाम रखा गया अठारा माराज गुनिष्ट गुनिष्ट राजस्थान का समारवा किस दुर्ग में हुआ तो इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा लोहागड दुर्ग भरतपूर तो मारा जो लोहागड दुर्ग के वो कावापर है भरतपूर तो लोहागड दुर्ग जो है लोहागड किले को राजस्थान का सिंग दुवार या पूर्वी सिम्मांत का प्रहरी का जाता है यह किला आईताकार है जो 6.4 किलो मेटर में विष्ट्रित है किले की सुदरदा के कारण इसे अंग्रेज भी नहीं जीत पाये थे इस कारण इस लोहागड की संग्या दी गई है और सो बहुत इंपोर्टेंट क्यूशन और लोहागड के बारे में यह भी का जाता है बर्तपुर्व जिलिग वारे में विका जाता है कि 8 प्रेंगी 9 गोरा और लड़े जाट के 2,4 क्यूशन नमर सतर की बात करते हैं कि मतस्चे संग के नि निर्मान में मतस्य संग का निर्मान का रजस्तान के 21 का फर्तम चलन था इस अधरा मार्ज 148 मतस्य संग के नाम के М6 के द्वारा दिया गया यह भी सकायाटेंसमर है मतस्य संग्यराज पक्रोली के महराजा थे इसके बारे में बाद में देखेंगे अगला देखते हैं कि मताशे संग के परदान मंतरी सोबराम कुमा होते हैं तो मैंने आपको उप्रोली कुछने बता है कि मताशे संग के परदान मंतरी सोबराम कुमा होता और जो राजपरमुक थे वो थे उदेभान सिंग तो इसका ये एंसो राइट हो जाएगा महाराजा करोली के महाराजा थे राज प्रमुक ये उदेबान सिंग थे दोस्तो अगर आप हमारे यूटूब चैनल पर नहीं है तो इसे सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि जो भी वीडियो अफ्लोड किया जाए उसका नोटिफिकेसन आपको प्राप्त हो जाए और वीडियो के अंत में आप ये भी बताएगा कि तीस क्यूशन में से आपके कितने क्यूशन और सही हो रहे हैं जिसे आपको अपनी वास्टिक इस्थिक का पता चल जाएगा धन्यवाद